आप सब लोग बहुत विद्वान लोग हैं और उन्हीं विद्वान लोगों की विद्वता के बारे में exchange4media छापता भी रहता है, इनाम भी देता है। तो मुझे वाकई नहीं पता कि मैं कौन सी नई चीज़ आप लोगों को बता दूंगा। और असल बात तो ये है कि आप ही सब लोगों को देख के सुन के ये सीखा है कि क्या नहीं करना है और क्या करना है, दोनों ही चीज़ें। डिजिटल पे कुछ नए आंकड़े प्रस्तुत कर दिए जाएं, कुछ नए आपको भाषण या थ्योरी टिका दी जाएं, उनके अब ज़्यादा मतलब है नहीं, क्योंकि जो चीज़ें मंच से बोली जाती हैं असल में वो उतनी सत्य होती नहीं है। पर जैसे ही हम माइक के सामने आते हैं हमें लगता है कि हम कितनी सुंदर बातें कह दें, क्योंकि रोशनी की चकाचौंध में हैं, कथित रूप से सफल हैं, और सामने जो हैं या जो कि नहीं हैं और कैमरे के बाद होंगे वो हमसे किसी चमत्कारिक मंत्र की उम्मीद कर रहे होंगे, बहुत ही विद्वतापूर्ण बात की उम्मीद कर रहे होंगे, एक ऐसी सार गर्भित बात जिसको सुन के लगे वाह यही है असली सत्य। जबकि सत्य ये है कि हमें खुद नहीं पता कि चीज़ें हो कैसे रही हैं। जितनी दफ़ा हम ग्राउंड पर जाते हैं, जैसे कि सोमवार से जाना शुरू करेंगे, उतनी दफ़ा हमारी स्थिति एक उत्सुक विद्यार्थी सी होती है जिसका एक मकसद तय होता है कि कुछ सीखने के लिए जाना है और बर्तन खाली लेके जाना है, बाकी पता नहीं होता है, क्योंकि ग्राउंड पे रियलिटी जब मैं आपसे मुखातिब हूँ लगातार बदल रही है। हम कॉन्फ्रेंस में, सेमिनार्स में जाते हैं, सोशल मीडिया के दिग्गज समझाते हैं, शॉर्ट कंटेंट बनाइए, आजकल रीलें बहुत चल रही हैं, पर हम तीन घंटे की वीडियो बनाते हैं, वो भी खूब देखे जाते हैं। हम लोगों को कहा जाता है कि चीज़ें क्लिक बेटिश मत रखिए, जब बहुत सारगर्भित चीज़ें बना देते हैं और उनके थंब टाइटल पर्याप्त आकर्षक नहीं होते हैं तब चीज़ें नहीं चलती हैं। तो आधा दबाव एल्गोरिदम का है, आधा दबाव दुरुस्त बिजनेस का है और पूरा दबाव अच्छी जर्नलिज्म करने का है। और सबसे ज़्यादा दबाव इस बात का है कि जब दिन बीते तो खलीते में जो हिसाब हो वो ऐसा हो कि घाटे में ना लगें और ये ना लगे कि आज कुछ बदमाशी करके आए हैं, कुछ चीट करके आए हैं, या किसी के प्रेशर में गाढ़े को हल्का और हल्के को गायब बता दिया। The Lallantop में या इंडिया टुडे हिंदी में हम लोग यही कोशिश करते हैं। कितनी सफल है ये हम ऑडियंस पे छोड़ देते हैं या उन सांख्यिकी विदों पर जो नंबर्स का आकलन करते हैं और उसके हिसाब से बताते रहते हैं कि इस महीने आपके साढ़े तीन सौ मिलियन व्यू हो गए यूट्यूब पे, इस महीने पाँच सौ मिलियन हो गए।
पर वो नंबर भी पूरा सच नहीं बताते हैं, ना ही डेमोक्रेसी में और ना ही किसी न्यूज़ के इकोसिस्टम में। कभी आप हिसाब लगा के देखिए कि देश में अगर कुल सौ लोग हैं तो वोट डालते हैं सत्तावन या अट्ठावन। एक सतहत्तर का उदाहरण छोड़ दें तो हमारा वोटिंग परसेंटेज बहुत दुरुस्त नहीं रहा। उस सत्तावन और अट्ठावन लोगों में चवालीस फ़ीसदी, चालीस फ़ीसदी जिसको वोट मिल जाता है वो सरकार बनाता है। फर्स्ट पास द पोल वाला जो हमारा सिस्टम है, उन्नीस सौ बावन से यही सिस्टम चला रहा है। ऐसा नहीं कि ये 2014 से या 2004 से शुरू हो गया हो, इससे पहले कि कोई नेता और निकाले जाएँ। और उसके आधार पे ये तय होता है कि ये जो एक खूबसूरत सी व्यवस्था है जिसे उर्दू दा जमहूरियत कहते हैं, हिंदी वाले लोकतंत्र कहते हैं, अंग्रेज़ी वाले अलग अलग तलफ़्फ़ुज़ के साथ डेमोक्रेसी कहते हैं, ये काम कैसे करेगी, इसकी नुमाइंदगी कौन करेगा। और यही नियम हमारे न्यूज़ के बिज़नेस पे भी लागू होता है, क्योंकि जो नंबर हमें अपने पेरेंट प्लेटफॉर्म पे या अलग अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर दिखते हैं वो हमारे कंटेंट की असल रीच को नहीं बता पाते हैं। जब हम देखते हैं कि हमने कोई इंटरव्यू अपलोड किया और 24 घंटे के भीतर उससे बहुत अलग अलग प्लेटफॉर्म रीलें काट के डाल देते हैं, आप भेजते रहो स्ट्राइक, या इस बात पर खुश होते रहो कि आपका कंटेंट इतना अच्छा है कि बहुत सारे लोग उससे रील्स, शॉर्ट्स या चंक्स काट के उसको पोस्ट कर रहे हैं। सो बोथ वे सिचुएशन। मुझे उम्मीद है कि टेक्नोलॉजी के प्रचार प्रसार के साथ हम इस समस्या से भी दो चार हो लेंगे, पार पा लेंगे। कुछ ही मिनटों में यहाँ अवार्ड सेरेमनी होने वाली है, ज़्यादातर लोगों को उसी का इंतज़ार है, लेकिन हर तरह के उत्सव के पहले कुछ गुरु गंभीर लोगों को आके भाषण देना ही चाहिए। उसी रस्म का अनुराग बत्रा जी यहाँ पालन करवाते हैं, इस मंशा के साथ कि शायद ऑडियंस में बैठे व्यक्ति को कोई ऐसी बात पते की पता चल जाए कि अगली दफ़ा वो जो धातु की बनी तीन रंगों की सुंदर सी ट्रॉफियाँ यहाँ बांटी जाती हैं, उनमें से किसी एक पर उनका और उनके संस्थान का नाम अंकित हो। जो भी आज के विजेता हैं उनको बहुत शुभकामनाएँ। दुनिया में ज्ञान पहले से बहुत है, हमसे कोई ज्ञान मांगने आता है तो हम कहते हैं इकलौता ज्ञान दे रहा हूं कि अब ज्ञान मांगना बंद कर दो, अमल करना शुरू कर दो। हमारी मेंटर हैं, इंडिया टुडे ग्रुप की एग्जीक्यूटिव एडिटर इन चीफ हैं कलीपुरी जी। उन्होंने हमसे एक बरस पहले ये एक बात कही थी जो बड़ी हमें कमाल की लगी, वो आपके साथ साझा कर देता हूँ जो कि मंच पे बुलाया गया है। उन्होंने कहा कि दुनिया में बहुत सारे लोगों के पास, और ये वो पढ़ के आई थी एक बहुत प्रतिष्ठित विश्वविद्यालय में, तो उनके प्रोफेसर्स ने अलग अलग उदाहरणों के जरिए ये बात साझा की थी। दुनिया में बहुत सारे कमाल के आइडियाज़ हैं, लेकिन वो आइडिया ग्राउंड पर नहीं आ पाए। दुनिया में बहुत सारे कुछ कमाल आई, कम, कुछ कम कमाल आइडिया हैं, लेकिन वो आइडियाज़ जिनको सूझे उन्होंने बहुत मेहनत से उसको हकीकत में तब्दील कर दिया। वो सिर्फ ज्ञान पर नहीं अटके रहे, उसको एक्शन पर लेके आए। जो कमी पेशी रही उन बग्स को फिक्स किया और वो ज़्यादा सफल कहलाए, क्योंकि उन्होंने सोच से एक्शन की, कर्म की दूरी तय कर ली। हम लोग अपने न्यूज़ रूम में इस समस्या से रोज़ दो चार होते हैं, आप लोग भी होते होंगे, और इसके नए नए क्रिएटिव सॉल्यूशंस खोजते हैं। पर मुझे लगता है this is the high time जब हम नए सिरे से भारत के लोकतंत्र की, भारत की, बदलते भारत की, जो कि हज़ारों वर्षों से बदल ही रहा है, यही इसकी खूबसूरती है। ना धरती अपनी धुरी पे घूमना भूलती है, ना मुल्क बदलना भूलता है। उन सच्चाइयों को जितना ज़्यादा ज़मीन पर जाकर देखें, सोचें, समझें, उतना अच्छा है। हमारे Marketing वाले भाई साहब ने एक और बात कही थी, जो कि मैंने आपसे कहा कुछ सही बोल दूं। उनने कहा था यहाँ जाना ज़रूरी है क्योंकि यहाँ इंडस्ट्री के लोग आते हैं, तो यहाँ पे ज्ञान देने का कुछ फ़ायदा रहता है। तो इंडस्ट्री के लोग इस बारे में सोचें कि वो परंपरागत जो न्यूज़ प्लेटफॉर्म्स हैं जैसे अखबार, टीवी, उन पर इश्तेहार देते रहें, क्योंकि वो सब जगह चलते हैं। मैं यहाँ खड़े होकर टीवी अखबार की बुराई नहीं करूँगा, इसलिए नहीं कि मेरे पास बुराई करने को पॉइंट नहीं, इसलिए क्योंकि मेरे सामने मेरे एक और मेंटर सुप्रिय प्रसाद जी बैठे हैं। सामने बड़े भाई को कुछ नहीं कहना चाहिए और पीठ पीछे तो कतई नहीं कहना चाहिए। आप अखबारों में, टीवी में इश्तेहार देते रहिए क्योंकि ये क्रेडिबल न्यूज़ सोर्स हैं। इनकी अपनी अपनी आलोचनाएं हैं, पर वो डिजिटल की भी हैं। पर मुझे लगता है कि एडवर्टाइजर्स को भी नए सिरे से डिजिटल की जिन एल्गोरिदम के भरोसे वो हैं, उनसे बियॉन्ड जाके ये देखना चाहिए कि ज़मीन पर कौन से ब्रांड्स हैं जिनकी क्रेडिबिलिटी बहुत है और जिनके ऊपर दाम या वाम का, दाम का मतलब पैसा नहीं होता है, संस्कृत में दाम का मतलब दक्षिण होता है, जिनके ऊपर दाम या वाम का ठप्पा नहीं लगा है, वो कौन से लोग हैं जो ये भरोसा हासिल करने में अब तक सफल रहे हैं कि कुलजमा बात सही कहता है, खरी खरी कहता है और किसी पार्टी का झंडा नहीं ढोता है। क्योंकि एज एन एडवर्टाइज़र आप भी ऐसे ही ब्रांड्स के साथ एसोसिएट करना चाहेंगे। लॉन्ग रन में पब्लिक को पता होता है कि तुम गुरु चाकरी कर किसकी रहे हो और निर्देश किससे हासिल कर रहे हो, तुम्हारा न्यूज़ एजेंडा कहाँ से आ रहा है। तो जब पब्लिक को पता ही होता है तो हम लोग भी अपने पते दुरुस्त कर लें और जब कभी पब्लिक के सामने जाएं तो हमें शर्म से सर ना झुकाना पड़े, ऐसी पत्रकारिता करते रहें, जो कि हम में से बहुत सारे लोग कर भी रहे हैं। It's very easy कि किसी मंच पर आके कह दिया जाए कि Media ऐसा हो गया है, Media वैसा हो गया है। हम लोग एक दूसरे को क्या ज्ञान देंगे, हमें भी पता है, आपको भी पता है बिजनेस कैसे चल रहा है, किन्हीं भी किस्मों के दबाव कैसे हैं और इन सब के बीच कैसे अच्छी पत्रकारिता अभी भी की जा सकती है। आप में से तमाम लोग, तमाम संस्थान कर रहे हैं, उन सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। अनुराग बत्रा जी ने मुझे मंच दिया, समय दिया, उनको बहुत धन्यवाद। ईश्वर उनकी शोहरत और उनके स्वास्थ्य को यूं ही दुरुस्त रखे। शुक्रिया।